हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे आप सब? तो फ्रेंड्स बज चुके हैं शाम के साढ़े छः और मैंने जो है ना अपना लंच सॉरी <laughs> डिनर बनाना स्टार्ट कर दिया है। तो आज बना रही हूँ Paneer की भुर्जी। तो उसके लिए मैंने जो है ना शिमला मिर्च काट ली है, एक टमाटर काट लिया है और मक्खन लिया है। तो मैंने क्या किया, थोड़ा सा ऑलिव ऑयल और थोड़ा सा मक्खन लेके उसमें जीरे का छोंक लगा दिया और उसमें डाल दी है प्याज, एक कटा हुआ प्याज, बारीक नहीं कट कट करना, थोड़ा फाइनली चॉप करना है। तो बस इसको हम अच्छे से भून लेंगे, हल्का सा गोल्डन ब्राउन इसको करना है। उसके बाद इसमें लहसुन और जो अदरक का पेस्ट है ना वो डाल रही हूँ। और फ्रेश है तो बहुत अच्छी बात है, बट मैं इंडिया से लेके आई थी तो मैं यही डाल रही हूँ पहले, क्योंकि इसको फिनिश करना ज़रूरी है। <laughs> फ्रेश तो अब मिल ही जाएगा, जो लेके आए हैं भाई पहले उसको ख़त्म कर ले। तो उसके बाद लहसुन अदरक के पेस्ट को डाल के अच्छे से उसको एक से डेढ़ मिनट के लिए हम भून लेंगे। और उसके बाद उसमें अपनी कटी हुई जो हरी शिमला मिर्च है आ, वो काट देंगे। तो जो शिमला मिर्च है ना वो भी मैंने वैसे ही कट की है जैसे कि प्याज को कट किया था। तो बस अब शिमला मिर्च को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे ताकि वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। और जो Paneer है ना उसको मैंने हाथ से ऐसे थोड़ा सा ना भुर्जी के लिए मतलब प्रिपेयर कर लिया है। कद्दूकस किया हुआ मैंने वो वाला टेस्ट नहीं आता जो इस तरह से हाथ से इसको हम तोड़ते हैं ना तो उसमें Paneer भुर्जी का जो टेस्ट है वो इसी वाले में आता है। <laughs> मतलब मुझे तो इसी वाले में आता है और बाकी बहुत सारे लोग जो है ना कद्दूकस भी कर लेते हैं। तो जैसे आपको टेस्ट पसंद है वैसे आप कर सकते हैं। तो बस ये मेरा Paneer हो गया है रेडी। और अभी जो हमने शिमला मिर्च डाली थी ना तो उसके बाद इसमें हल्दी डाल के और दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि जो हल्दी का कच्चापन है ना वो फील ना हो। तो बस इसको दो मिनट पकाने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे टमाटर। और टमाटर डालते ही क्या डालना है, नमक। यस, तो टमाटर थोड़ा सा मैंने बारीक सा कट कर लिया था, थोड़ा जैसे शिमला मिर्च और प्याज किया ना उससे थोड़ा सा बारीक जो है ना टमाटर कट कर लिया है। और विनोद मेरी हेल्प करवाने के लिए आ गए हैं क्योंकि ट्राइपॉड ख़राब हो रखा है, तो एक हाथ से फ़ोन पकड़ना और ये सब करना <laughs> पॉसिबल नहीं है। तो बस आप नमक डाल के ढक के इसको दो मिनट के लिए हम पका लेंगे, तब तक अपना ट्राइपॉड ठीक करते हैं।
तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे धनिया पाउडर और धनिया पाउडर थोड़ा मैंने ज़रा थोड़ा ज़्यादा <laughs> डाला है और जो गरम मसाला है ना वो थोड़ा सा कम डालती हूँ मैं क्योंकि घर पे पीसती हूँ तो इसका, इसकी जो खुशबू टेस्ट ना वो मार्केट वाले से कहीं ज़्यादा रहता है तो इसलिए बहुत ज़रा सा जो गरम मसाला है ना वो भी आ, अच्छा टेस्ट देता है। तो उसके बाद चिली फ्लेक्स डाल दी है क्योंकि लाल मिर्च का पाउडर है नहीं और ग्रीन मुझे डालनी नहीं है इसमें तो इसलिए जो चिली फ्लेक्स है ना थोड़ी सी तीखे वाली है वो डाल दिया और इसको अब एक मिनट के लिए हम पका लेंगे एक दो मिनट के लिए जब तक कि जो मसाला है वो ऑयल ना छोड़ दे। तो ये बहुत ही अच्छे से मसाला हमारा पक गया है देखो और बहुत मस्त वाली खुशबू आ रही थी। अब इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा पानी करके डाल के हम इसको ना थोड़ी सी हल्की सी जो बिल्कुल हल्की जो गीली तरी होती है ना वैसे वाला इसको हम आ, मतलब पकाएँगे इस पानी को डाल के ताकि पानी का टेस्ट अलग से ना आए। तो बस थोड़ा सा पानी डाल के और ग्रेवी को पका लेना है। ये देखो बिल्कुल अच्छे से पक गई है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे अपना जो है Paneer, ग्रेट किया हुआ Paneer डाल दिया है मैंने और इसको अब हम कर देंगे नोट सॉरी ग्रेट किया हुआ नहीं, हाथ से तोड़ के जो Paneer बनाया था वो डाल देंगे और अच्छे से कर देंगे इसको मिक्स। तो ये हो गया है हमारा Paneer भुर्जी रेडी। थोड़ा सा पानी और डाला क्योंकि हमें इसमें पानी की थोड़ी सी ना वैसे टाइट वाली तरी नहीं बना मतलब भुर्जी नहीं बनानी है, थोड़ी सी पानी डाल के जब हम इसको बनाएंगे ना तो मस्त वाली बनती है। अच्छा इस टाइम पे आप चाहो तो जो क्रीम आती है ना वो अमूल वाली जो अपने इंडिया में मिलती है वो वाली क्रीम डालो, बट वो क्रीम नहीं थी तो यहाँ पे ना दूध आता है कुछ टेन परसेंट क्रीम वाला, तो ये वाला मैंने डाल दिया, थोड़ा सा थिक रहता है। तो हाफ़ कप के अराउंड मैंने ये इसके अंदर डाल दिया और अब इसको मिक्स करके ढक के पका लेंगे आराम से चार से पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे, तो बहुत ही अच्छे से ना पक जाएगा। और ये हो गई है हमारी Paneer की भुर्जी रेडी। और इस तरह से बना के देखिएगा। हाँ ये वाला इंग्रेडिएंट तो इसका बच ही गया था जो कि स्टार है। आ, तो ये है कसूरी मेथी जिसको हमने हाथों से हल्की सी प्रेस करके और वो इसके अंदर डाल दिया अराउंड एक चम्मच, तो इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। बस ढक के रख दो और बाद में कटा हुआ हरा धनिया इसके ऊपर डालो और सर्व करो। और ग्रीन चिली चाहो तो आप वो भी इसके अंदर डाल सकते हो। तो इस तरह से Paneer की भुर्जी बना के देखिएगा, बहुत ही यम्मी एंड टेस्टी बनती है। तो ये मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाई थी तो मैंने ना शूट कर लिया था कि अच्छी बनेगी तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये सच में बहुत ही अच्छी बनी थी और इसका टेस्ट डिफरेंट होता है। तो एक बार इसको ना ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा। तो देखो जब Paneer की भुर्जी बन जाएगी तो साइड में आप देख रहे हो ना इस तरह से जो भी ऑयल घी है ना ये वो छोड़ेगी, क्योंकि Paneer के अंदर भी होता है। तो जब इस स्टेज पे आ जाएगी उस तब आपको बंद कर देनी है गैस। और मैंने फ्लेम तो ऑफ कर दिया था और इसको ढक के अब रख दिया है। तो आधा घंटा इसके बनाने में हमें लगा है। तो हमारा हो गया खाना रेडी और अब बज चुके हैं सवा आठ और खाने का जो अभी रोटी है वगैरह है वो भी हम बना लेंगे। तो अब इसको मैं ना निकाल के रख देती हूँ और जब भी मतलब खाना होगा तो गरम करके और अवन में गरम करके खा लेंगे। तो मैं क्या करती हूँ, जो बड़े बर्तन होते हैं ना उनका आपको पता ही है कि जो खाना है उसको मैं निकाल के दूसरे में रख देती हूँ ताकि वो जो किचन है वो भी हमारा साफ़ सुथरा लगे। और साथ के साथ मैं ना जो अपनी चटनी है वो भी बना के रख देती हूँ। तो वीकेंड पे अगर आप ऐसी सब चीज़ें प्रिपेयर करके रख देते हो ना तो फिर वीकडेज़ पे प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि चटनी है ये ऐसी चीज़ है कि जो आपको मतलब चाहिए होती है, चाहे आप सैंडविच बनाओ या फिर रोटी के साथ खाओ, पराठे के साथ, कैसे भी आप इसको ना खा सकते हो। तो मैं अपनी जो अपनी ट्रेडिशनल वाली चटनी है ना वो बना रही हूँ। तो धनिया लिया है, उसमें हरी मिर्ची डाल दी, जीरा डाल दिया, लहसुन अदरक डाल देंगे उसके अंदर और नमक डाल देंगे और एक प्याज कट करके डाल दिया है, क्योंकि यहाँ पे प्याज बड़े बड़े वाले होते हैं तो इसलिए पूरा प्याज नहीं डाला मैंने। और दो से तीन चम्मच उसके अंदर दही डाल देंगे। दही थोड़ी सी खट्टी हो ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और बस अब इसको पीस के आ, पीस लेंगे अच्छे से और ये बन जाएगी हमारी आ, जो है चटनी रेडी हो जाएगी। इसमें चाहो तो ना थोड़ा सा लेमन का जूस भी अगर डाल देते हैं ना तो वो बहुत अच्छी बनती है। तो इसमें बहुत सारा वेरिएशन है चटनी में जो कि वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो जैसे चाहे वैसे बना लो, थोड़ी बहुत चीज़ें इधर उधर करके बनाओगे ना तो यम्मी बनती है। तो हमें ये वाली चटनी बड़ी अच्छी लगती है और मैं वीक में एक बार ही ऐसे बना के ही रख देती हूँ तो मेरा जो पूरा वीक है ना वो चल जाता है। तो कई बार क्या होता है ना कि सब्जी वब्जी खाने का मन नहीं है, अचार हम लोग बहुत कम खाते हैं तो चटनी ज़्यादा प्रेफर करते हैं ये वाली। और हाँ, इसमें पुदीना चाहो तो पुदीना भी मिला सकते हो या फिर हाँ, सिर्फ धनिया ही चाहो तो धनिया के भी खा सकते हो। थोड़ा सा और इसके अंदर अगर दही या पानी ऐड कर दोगे हाँ तो वो भी थोड़ी सी ना लिक्विड टाइप की बन जाती है। तो कईयों को थिक पसंद होती है, कई लोगों को थोड़ी सी रनी कंसिस्टेंसी पसंद होती है। तो जैसे भी चाहे वैसे अपने हिसाब से ना बना सकते हैं। तो विनोद बना रहे हैं चाय और मैं बनाने जा रही हूँ रोल। तो रोल बनाना था इसलिए चटनी चाहिए भी थी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने क्या किया, आ, हमने ना ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और चाय विनोद ने रख दी। साइड बाय साइड करेंगे हम इस बार। हम लोगों ने सोचा क्योंकि पूरा दिन से ना बर्तन ज़्यादा हो रखे थे क्योंकि मेरी शिफ्ट थी, तो आने के बाद सारा दिन से जो मतलब खाया पिया था तो बर्तन फुल हो गया था। तो मैंने विनोद को बोला था शाम को लगा देंगे अपना जो है ये डिश वॉशर लगा देंगे। तो विनोद हेल्प कर रहे हैं, मैं थोड़े थोड़े उनको पानी में से निकाल के दे दूँगी और विनोद सेट कर देंगे। तो हमारा रात को एक बार ये वाला काम है ना वो डन हो जाएगा। थोड़े बहुत जो बर्तन बचेंगे वो जैसे हाथ से धोने वाले होते हैं, कुछ सारे के सारे डिश वॉशर सेफ नहीं होते हैं, तो उनको फिर मैं ना हाथ से लगा दूँगी और विनोद बड़े अच्छे से लगा देते हैं डिश वॉशर में, काफ़ी सारे बर्तन आ जाते हैं।
तो चाय रख दी थी जब तक हमने एक काम किया, ऑयल गर्म हो गया, उसके अंदर मैंने डाल दिया है जीरा और चाहो तो इसमें थोड़ी सी हींग और जो राई होती है ना अपनी सरसों, वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने शिमला मिर्च कट कर ली थी, बेल पेपर्स तीनों तरह की और प्याज बड़ा बड़ा सा लंबा सा कट कर लिया था और इनको अब थोड़ा सा हल्का सा भून लेंगे, पका लेंगे, जो कच्चापन सा है ना थोड़ा वो निकल जाए। और इसके अंदर थोड़े मसाले अपने जो भी बेसिक मसाले हैं वो इसके अंदर डाल दो और नमक के साथ में, तो बहुत ही अच्छा सा जो एक है ना टेस्ट और टेस्टी जो एक फीलिंग जो होती है ना उसकी रोल की, वो रेडी हो जाती है। और चाय बॉईल हो गई थी तो मैंने दूध डाल दिया है, चाय पक जाएगी जब तक कि हमारे जो है ना रेडी होंगे ये। और इसके अंदर थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी डाल दिए हैं मैंने, आ, क्योंकि हरी मिर्ची इसलिए नहीं डालती हूँ, बच्चे खाते हैं तो फिर वो चबा जाती है ना मुंह में और चबानी पड़ती है तो बहुत मिर्ची लगती है, हमें भी लगती है बच्चों को भी, तो इसलिए थोड़ा चिली फ्लेक्स ही मैं यूज़ कर लेती हूँ उसकी जगह पर। तो बस इसको हम अच्छे से पकाएंगे और हमारा जो स्टफिंग है वो हो जाएगी रेडी। साइड बाय साइड जो स्पेस है ना वो भी मैं खाली करती रहती हूँ क्योंकि काम करने के लिए थोड़ा सा चाहिए ना। तो यहाँ पे ना ये इस तरह के जो रोल है वो आते हैं, इनको बोलते तो हैं, क्या बताऊँ फिर दूसरी वीडियो में बताऊँगी देख के, बट ये रोल के लिए ही आते हैं। तो इस तरह से पूरे बड़े शेप में आते हैं क्योंकि रोटी इतनी नहीं हो पाती है, रोटी को भी कर लो बट इनका टेस्ट ना थोड़ा सा अलग रहता है रोटी से। तो मैं ये वाले भी लेके के आई हूँ, तो ये वाला पैक जो अभी आपको वीडियो में दिखा रही है फिनिश हो गया था, इसके बाद एक और लेके आए क्योंकि हमें बहुत टेस्टी लगे थे। तो विनोद चाय में चीनी चीनी का शक्कर डालते हैं तो वो बाद में ही डलती है। तो बस चाय हमारी पक गई है और शक्कर डाल दी, अब बहुत ही अच्छे से वो खोल जाएगी। तो विनोद जब आए थे शक्कर लेके आए थे तो बस अपनी वही चल रही है, ख़त्म होने वाली है, तो अब टेंशन हो गई है भाई शक्कर ख़त्म हो जाएगी फिर कहाँ से मिलेगी। <laughs> बट चलो ठीक है देखते हैं। तो मैंने ना इसको अवन में सेका था, अवन में भी ठीक रहता है बट उतना टेस्ट नहीं आया जितना कि अगर तवे पे इसको सेकोगे ना तो इसका टेस्ट ना ज़्यादा अच्छा आता है। तो अवन वाला हमें पसंद नहीं आया तो इसलिए हम लोगों ने फिर जिस फ्राई पैन में मैंने सब्ज़ी तैयार की थी ना उसी में इसको सेक लिया, ऐसे हल्का हल्का सा रोटी की तरह फूल जाता है ये। और इसमें कोई भी मैदा वैदा ऐड नहीं है और ये ना कई काफ़ी सारे वेरिएशन में आता है यहाँ पर। तो बस अब सबसे पहले बेस पे लगा ली है मैंने अपनी चटनी लगा ली है, फिर जो सब्जियाँ थी ना उसको फैला लेंगे और ऊपर से जो मेयो केचप जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो डाल दो। तो बहुत ही अच्छा सा है कि अम्मी सा जो है ना आपका रोल, वेजिटेबल रोल बन के रेडी हो जाता है। Paneer है तो Paneer भी डाल लो, एग के साथ भी बना सकते हैं, तो जैसे चाहे वैसे वेरिएशन कर लो। <laughs> तो मेरे पास सब्जियां थी तो मैंने सब्जियों का बना लिया, और अगर आपको है भाई प्रोटीन वाला चाहिए तो एग की भुर्जी बना के वो भी डाल सकते हैं, आ, या फिर जैसे एग का एग को बना करके उसकी आ, क्या बोलते हैं हम उसको, ऑमलेट बना करके एग रोल भी बना सकते हो, उसके अंदर फिर सब्जियों की फिलिंग कर सकते हो, तो वो हाई प्रोटीन मतलब प्रोटीन वालों के लिए वो सही हो जाता है। और ऊपर से थोड़ी थोड़ी मेयो केचप मैंने डाल दी है, तो बस बन गया हमारा यम्मी सा डिनर। और नीरव पहले ही बोल रहा था कि मैं नहीं खाऊंगा, लेकिन फिर जब उसने टेस्ट किया तो उसने बोला हाँ मुझे भी दे दो एक। <laughs> तो फिर नीरव ने भी खा लिया। परी को सिंपल मैंने दिया था, उसको वेजिटेबल्स पसंद नहीं आती तो उसको ऐसे ही मैंने रोल बना के और कोन वाला उसको दिया था, उसको है कि कोन के अंदर में और केचप डाल के और रोल बना के दे दो तो वो खा लेती है। तो भाई पहले मैंने एक बाइट खुद ही टेस्ट की, भूख लगी हुई थी, यम्मी लग रहा था।
First class.
<laughs> मस्त लगा ना, नीरव खिलाना, एक बाइट दे दे उसको बस। <laughs> तो बस फ्रेंड्स उसके बाद अपना किचन काउंटर क्लीन किया, बर्तन क्लीन कर दिए हैं और किचन हो गया हमारा नीट टू क्लीन। सुबह अब साफ़ सुथरा किचन मिलेगा काम करने के लिए। तो ये थी आज की मेरी छोटी सी वीडियो, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को अच्छी लगी होगी। और Paneer की जो भुर्जी है उसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यम्मी बनती है। तो चलिए आप लोगों के कमेंट का वेट रहेगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय।